हेलो गाइज, गुड मॉर्णिंग तु आल अफ यू ये वीडियो जो है नमबर वन सेंट्रल निवरस्टी हमने इसले लिखा है क्योंकि सच में ये अपने इंडिया की सबसे टॉप उनिवरस्टी है यहां पर एप्लिकेशन फॉर्म बहुत पहले से चल रहे हैं आप लोग बहुत सारे लोग फिल भी कर चुके होंगे लेकिन फिर भी बहुत सारे कमेंट्स ऐसे मिलते हैं कि लोग उनिवरस्टी के बारे में पूछ रहे हैं कि अप्लिकेशन फॉर्म का आएगा तो हमें लगा कि maximum लोगों को लगता है पता नहीं है कि application form इसकी एक बार और डेट एक्स्टेंड हो चुकी थी जो 30 तक रखी गई थी और फिर से डेट एक्स्टेंड होके 10 जुलाई तक रखी गई है तो आज है 5 जुलाई और आज से 5 दिन सेश है इस उनवस्टी में सभी लोग आविदन कर सकते हैं जो PG वाले हैं और जो नेट वाले नहीं है या फिर जो नेट वाले हैं वो भी जो appearing candidate हैं उनकी लिए भी यहाँ पर प्रावधान है और उसके बाद साथी साथ यहाँ पर fellowship भी मिलती है non-net fellowship भी मिलती ही UGC की जो PG only वाले candidate हैं उनके लिए और जो किसी भी national fellowship को hold कर रहे हैं उनको तो मिलेगी ही यहाँ पर अच्छी खासी सुविधाएं अच्छी खासी research और बहुत सारी opportunity के साथ यह आविदन मांगा गया है इसमें आप आवे दिन कर सकते हैं application fee 300 rupees है पर candidate बहुत ज़दा fees भी नहीं है हम आपको university के बारे में इसके जो और details है उसको थोड़ा detail में नहीं बताएंगे क्योंकि already video बनी हुई है तो चलते हैं देखते हैं जो date बढ़ी हुई है उसको यह application जो है दिल ही university का है और आप सभी से निवेदन है कि अगर आपने अभी नहीं फिल किया है तो पांस दिन से ऐसे फट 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 फिल कर लीजे और भी कुछ application form बचे हुए उसके बारे में आपको बताएंगे हम तो अगर आपको previous year question paper चाहिए तो उसका link description में है उससे जाके widget कीजिए आप store पर जाके वहाँ पर description अच्छे से पढ़ लीजेगा फिर आप वहाँ से ले सकते हैं बहुत सरे लोगों ने लिया है और उसी कायत लगबख किसी की अभी तक नहीं आई है तो उसमें अच्छे-खाचे MCQs है ज्यादा question है इसलिए आपकी मैदद ज्यादातर हो सकेगी तो उसको आप visit करके देख लिजेगा नहीं लेना है तो मत लिजेगा लेकिन एक बार इंखम ने दिया है अगर माल लीजे किसी भी प्रावलम हुई आपकी पेमेंट हो गई आप डाउनलोड नहीं कर पाए तो फिर आप contact कर लीजेगा WhatsApp पे और हम आपको डारेक्टली वो प्रोवाइड कर देंगे ठीक है तो जैसा कि दोस्तों आपाएंगे admission.uod.ac.in की site पे त यह जो date है वो पहले जो है 20 तक थी फिर उसको 10 दिन बढ़ा के 30 तक किया गया था फिर 10 दिन बढ़ा के आप जुलाई 10 तक कर दिया गया है ठीक है तो अगर आप अभी यह application नहीं किये हैं तो अभी आपके पास मौका है आप कर सकते हैं आपको और details इसके बारे में जान ले इसके निडेट हैं तो आपको 750 रुपे फीस देनी पड़ेगी ऐसी STPWD वाले 300 रुपे देंगे ठीक है एडमिसन का जो ब्रोश्यूर है उसको भी थोड़ा सा आपको उसमें सीटें दिखा देते हैं जिससे की जो application करना चाहें वो कर सकें यहाँ पर जो program का specific eligibility criteria है वो हर ए इसमें major research area available है वो भी बताया गया है और क्या research proposal mandatory है कि नहीं है वो भी यहाँ पर दिया गया है जैसे Arabic में दिया है कि research proposal is mandatory फिर इसी तरह सभी department का अगर आप department of English अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर भी सीटों की details, research area, eligibility and यहाँ पर कहा गया है कि research proposal आप कितने word का send करेंगे वो भी दिया गया है इसी तरह से department of Hindi में अगर आप आएंगे तो वहाँ पर भी बता दिया गया है सीटों के साथ कि यहाँ पर research proposal mandatory है और कितनी city कितनी category में ह बहुत ही अराम से आप इसको देख सकते हैं और तब जाके आप आवेदन करें जिस department में सीटे हैं अगर आपके category में सीटे नहीं है तो आप अन्जिवर्ड में जा सकते हैं category wise आप अपनी सीटे देख लें सीटे रहें तो ही जो है अप apply करें ठीक है तो maximum सभी departments में application के लिए सीटे हैं और यहाँ पर कहीं-कहीं EWS में नहीं मिलेगा आपको तो वह आप देख लीजेगा और यहाँ पर जैसे कि देली इनवस्टी का जो इंटरेंस टेस्ट होगा वो डी यू इटी उसको एंटी ए कंडक्ट कराएगा और वहाँ पर जो centers होंगे examination के वो सभी state में center लगता है maximum सभी state में तो उसको आप देख लीजेगा यह इतना 28 state यहाँ पर 28 centers दिये गया है ठीक ह टेक्स्ट का syllabus होगा वो भी इसकी माप examination अदलब pattern किस तरह से होगा तो यहाँ पर negative marking होती है नंबर आप question 50 होते हैं और इसी में आधा-धा आपका subject और research methodology से होता है ठीक है फिर उसके बाद interview mandatory होता है सभी के लिए बाद में merit बनती है due का application करते समय ही आपको research proposal type करने होते हैं तो वो आप या तो type करके रखे रहेएगा copy paste कर दीजेगा लेकिन जब भी paste करें आपको दिमाग में यह होना चाहिए कि वो आपका होना चाहिए खुद का लिखा हुआ खुद के दिमाग से यह नहीं कहीं से copy करके आप लिए हो ठीक कि यह clear है आप आवेदन करना चाहिए तो कर सकते हैं मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट इंफॉर्मेशन के साथ